वेलकूम, वेलकूम, रूबी के किचें में वेलकूम, मेरी प्यारे वीवर्स को मेरा प्यार भरा सलम. आज हम बड़ा जबदस्ता चिकशोमीन मनाते हैं, और भी मेरे स्थायल हैं. तो चले स्णाइट करते हैं. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाल सब्सक्राइब कर बटन दबाएं बराबर में ये बैल का जो आइकॉन है इसको दबाने से आपको मेरी रेसिपी सबसे पहले फ्री में देखने मिलेगी वीडियो अच्छी लगें थम्स अप दें अच्छा देखें चाइनीज फाइफ स्टार पाउडर हम बनाएंगे जबदस्टा उसके लिए हम ले रहे हैं एक टीस्पून काली मिर्च साबत दो तीन टुकडे चोटे-चोटे दालचीनी के आधा टीस्पून जीरा सफैद वाला दस लॉंगे और एक बादियन तो ये चले देखते हैं ये देखें अच्छा खासा पाउडर बन गया हमारा चले इसको अब हम निकाल लेते हैं अब ये हमारा बहतरीन सा हम रख देंगे कि चाइनीज फाइफ स्टार पाउडर तो अब जाहरे हम हमें यूस तो कम ही करना है लेकिन हम इतना कम तो नहीं पीस सकते तो अब हम भर के यह हमारा आधा टी स्पून है तो बेसिकली चले काट के यह हम आधा डाला और आधा काट के लेवल्ड और डाल दिया तो बेसिकली एक टी स्पून लेवल्ड डालना है काट के यह हमारी चिकन जो है वह एक पाउंड थी याने आधा किलो जिसको हमने छोट चोटे-चोटे पीसेज में किया वह, यह देखें, यह रहे, चोटे-चोटे पीसेज, इस तरह से, bite size, अब इसमें हम डाल देंगे 2 टेबल स्पून, rice vinegar, आप कोई सभी सिर्का ले सकते हैं, तो यह 2 टेबल स्पून, अब इसमें हम डालेंगे 1 टेबल स्पून, soy sauce, यहां हमार चिकन का जो है, बहुत अच्छी, टेंडर सी हो जाएगी, आधा टीस्पून, काली मिर्चे, काली मिर्चे वैसे तो PC थी 5 स्टार में, लेकिन यह एक्स्ट्रा है, और आधा टीस्पून नमक, क्योंके soy sauce था, तो हम नमक जादा नहीं डालेंगे, तो यह सब चला गया, अब इसको हम कोने में रख देते हैं, जब तक हम दूसी चीज़े काट रहे हैं, यह मेरिनेट हो जाएगी, देखे हमारे पास यह अधरक लसन और हरी मिर्चे हैं, लसन हमारे पास बड़े बड़े पूरा हमारा एक पूरा पॉरा पॉट था, वो है 1.5 इंच का अधरक है, दो हर कट लेते हैं, चले, इसको अब हम थोड़ा सा और बारीक कर लेंगे, पिसावा जो लसन रखावा होता है ना फ्रिज में, वो यूज नहीं कीजिएगा, इससे फ्रेश फ्रेश जो होगा ना, थोड़ा कुटा-कुटा टाइपका, उसका एक मज़ा ही अलग है, अब इसको ह अब हम अद्रक कर लेते हैं, अद्रक को भी हम, अच्छा जैसे जूलियन काटते हैं ना नहारी में अद्रक पहले तो हम इससा से काट लेंगे इसको, अब इसको आड़ा करके हम चॉप कर देंगे, अब हमारे पास यह हरी मिर्च है, यह तेज वाली है थोड़ी, तो मैं काटेंगे, पहले आधी कर ली और अब इसको हम काट लेंगे चले अब हम अपना चूला उन कर देते है यह हमने वाक रख खावा है, चूला हमारा गरम होगा और जब तक यह गरम होगा जब तक हम अपनी वेजेटेबल्स काटते हैं, वेजेटेबल्स में आप अपनी मर्जी के कोई भी ले सकते हैं, आपको जो दिल चाहता है, आपको पसंद है, जो चाइनीज से रिलेटेड है, हरी प्यास तो जैसे बहुत इंपॉर्णंट है, तो इसको अभी हम या रखते हमारे पास यह चले, यह हो गई, इसको हम यहा रखते हैं, साइड बे, हमारे पास यहाँ एक बेल पेपर है, जो के हम आधी लेंगे, थोड़ी-थोड़ी, स्लाइसेज में काट देंगे इसको, अब हमारे पास एक टुकड़ा अनियन का है, जो के आराउंड तीन आउंस के असपास का है, तो इसको भी स्लाइसेज कर लेते हैं, अच्छा, देखें, हमारे पास यहाँ स्वीट पैपर यह बेल पैर की भेनभाई है, बिल्कुल भी तेज नी होती है, और कलरफूल भी है, तो आज हम यह यह उसकार रहे हैं, आपके पास बेल पैबर होता है, आप वह उसकर लें, तो बस इसको पैसी तरह से हम काट लेंग यह वेजिटिबल आपको जितनी पसंद आए आप करें और अगर आपको चिकन नहीं डालनी होता आप खाली वेज़ भी कर सकते हैं और चिकन की जगा अगर आपको श्रिपड़ने तो वह भी कर सकते हैं कि देखने में अच्छा लगेगा अगर अगर कलर्फुल है नहीं है तो आप घरी डाल गर ए लिए ने डालेंगे और आगर आपके पास बेल पेपर कलर कडिए सक्टे जाल सकते हैं लाल वाली प्यास डнутьсяकते हैं तो अगर्या से भी आई जाएगा आपके पास जो होगा उस से भी आ जाएगा कर दो पर चले यह भी हो गया अब यहां हमारे पास जो है चार आउंस के असपास मश्रूम अगर आप आप इस्तमाल करना चाहते है, अवेलेबल है, दिल चाहता है, पसंद है, यूस करें, वरना आपकी चोईस की वेजटेबल, जो भी आपको करनी हो करें, देखें, अब हमारा ये जो है न चूला जो है, वो गर्मा गर्म हो गया है, अब इसमें हम डाल देंगे 2 टेबल स्पून तेल, कोई सा भी ले ले आपकी पसंद का, ये 2 टेबल स्पून चला गया, आप इसमें गर्म गर्म में जाएगी हमारी चिकन जबर्दस्त हो जाएगी देखें, ये सिज्लिंग साउंड है ये हमें चाइनीज में चाहिए, चाइनीज की बात ही ये है कि वो हाई टेम्परेचर पर सब पकता है बस 3-4 मेरिनेट में हम निकाल लेंगे क्योंकि हमने एक तो पीसे बहुत छोटे किये थे, प्लस ये मेरिनेट हो गया था, इसे में हमने बेकिंग सोडा डाला था, बस इसका कलर चेंज होगा, ब्राउनिश की तरफ आएगा, हम निकाल लेंगे लेकिन टेंपरेचर हाई रखेंगे, अभी भी मेरा हाई पर रखा था मैंने प्रीहीट और हाई पर ही है, चले ये हमारा चिकन जो है वो पकड़ा है जब तक हम चटपट जबदसा सॉस बना लेते हैं, सॉस के लिए ये है कि एक बोल में मैंने एक टेबल स्पून चिकन पा तो बेसे कली आपको दो क्यूब्स चिकन की लेके नोर या मैगी की वो आपको बोल में डालके तोड़ देनी है, अब इसमें आपको डालना है एक कप पानी, तो ये एक कप पानी चला गया, इसमें इसको हम विस्क करेंगे, ताकि अच्छा सा हमारा चिकन स्टॉप तैयार ह गया इस तरह से, अब इसमें हम डालेंगे ओस्टर सॉस, ये भी बड़ी आसानी से चाइनीज की चीज़ें मिलती है न, वहां मिल जाता है, तो बेसे कली हम ये डालेंगे 4 टेबल स्टॉन, तो ये वाला मैजर मेंट है न, ये मैजरिंग का, उससे मैंने 4 टेबल स्टॉन ल एक टेबल स्टॉन सोय सॉस, आधा टी स्टॉन काली मिर्चे, एक टेबल स्टॉन केचप, चले हम अपनी चिकन को जटपट देख लेते हैं, हाँ ये देखे कितनी खुप्सूरत सी हो गई है, हाडली 3 मिनिट हुए हो गई है और ये देखे जबरस सी हो गई है, चले, इसको जबरस सा, हम टॉस कर लेते हैं, चैनीज का यही मजा आता है, सिज्लिंग साउंग, एक दम टॉस करना, जबरस सा लगता है, ऐसा लगता है हम चैनीज के किचन में काम कर रहे हैं, अब इसमें हम डाल देंगे, 2 टेबल स्पून भरके, चिली गालिक सॉस, चिली मैं लिंक यहां देती हूं, आप लुब देखिएगा, बड़ा जबरस सा है, तो चले, इसको हम सब मिक्स कर लेते हैं, यह हमारा जबरस सा सॉस रड़ी हो गया, चिकन हमारी रड़ी है, चले, अब हम इसको निकालते है, चले, बस अब हम 30-40 सेकंड ठहरते हैं, और हम अपन डालेंगे, चले, यह हमारा गर्मा गर्म दुबारा हो गया, इसमें अब हम डालते हैं, अरौंग 3 टेबल स्पून ओ और जादा ना हो, तो सुखी सड़ी चाउमन बिल्कुल अच्छी नहीं लगती है, अब इसमें हम डाल देंगे, सारा हमने जो छॉप किया था ना, अधर अतरनाक सी, देखें, आने भी लग गई, हमें इसे ब्राउन नहीं करना है, बस हमें 30 सेकंड के लिए सौटे करना है, ब्राउन बिल्कुल नहीं करना है, ब्राउन करेंगे तो फ्लेवर चला जाएगा, तो यह देखें 30 सेकंड हो गई, और आब हम अपनी इसमें बैटेबल दालना शुरू करते हैं, इसमें हम अपने मश्रूम भी डाल देंगे, हरी प्यास को आखर में डालेंगे, क्योंकि हरी प्यास गुड लुकिंग भी लगती है, चले, इसको अब हम थोड़ा सा मिक्स करते हैं, चले, इसको भी हम थोड़ा शो मार-मार के, और जाहर करेंगे कि हम किसी चाइनीज रेस्टरांट में काम कर रहे हैं, तो हम इसको थोड़ा सा टॉस करते हैं, यह, यह, चाइनीज पकाने का भी तर फन है, मज़ेदार, एकदम हाई फ्लेम पे हटी, सिजलिंग साउंड के साथ मज़ा आता है, चले, यह थोड़ी सी कुक होगी, तकरीबन 30-40 सेकंड जब तक हम अपनी हरी प्यास काट लेते हैं, थोड़े बड़े बड़े पीसेस करेंगे इस तरह से, और अब इसको थोड़ा हम स्लाइस कर लेंगे, अब हम दुबारा तॉस कर लेते हैं, चले इस पॉइंट पर हम अपनी नूडल्स डालेंगे, नूडल्स हमने पहले से बॉल्ड करके रखी थी, यह हमारी बॉल्ड नूडल्स है, और 280 ग्राम्स हमने लीती, करनी है, यहने टूथ को फील होके पक गई है, लेकि सॉफ बहुत ना हो, क्योंकि हमें यहां भी पकानी है, तो यह हमारी यहां चली गई, और इसमें अब हम डाल देंगे, जो हमने सॉस रेडी किया था, वो सॉस, हम्, नहीं खतरना खुश्मों आ रही है, और यह जो सॉस हमने रखा है न, और नूडल्स को बहुत जादा पकी भी नहीं होगी, तो क्या है कि सॉस इसमें जाएगा, और नूडल्स सॉस के साथ, पकेगी गर्मा-गर्म वेजुटबल के साथ, तो इतनी फ्लेवर्पुल हो जाएगी, और नूडल्स जो बॉइल करने के लिए तो बॉक्स पर आप देख लें और अगर आपने फिर भी समझ में नहीं आ रहा है यह कुछ तो मेरी कुई भी वीडियो देख ले, चाइनीज की, मैंने सब में नूडल्स उबा लिये, तो आपको आइडिया लग जाएग उसमें, इसमें चली गई हमारी हरी प्यास, और अब हम डालेंगे अपनी चिकन, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और हमने जितना भी लिक्विड डाला था देखें, वो सब ड्राय हो गया है, निशानी यह है बन जाने की, कि जितना भी इतना सारा हमने एक कपली या था पानी और फिर सॉस वगरा सा रहे थे, वो यह ड्राय हो गया, completely absorbed हो गया, noodles में, vegetables में, चूला बन कर रहे है, और हमें over cook नहीं करना है, vegetables का भी crunch आना चाहिए थोड़ा, और noodles भी खुली-खुली जबदस ही हो, अब last में हम डालेंगे तिल का तेल, sesame seed oil, यह जो है Chinese की जान है, तो इसको डालेंगे हम आदा टी स्पून से मैक्सिमम एक टी स्पून तक इस डिश में, इससे जादा नहीं क्योंके यह इसका फ्लेवर बड़ा स्ट्रॉं होता है, जितना मज़ा देता है, इतना ही, अगर बहुत डालेंगे तो अनौय भी करेगा, तो हम डालेंगे एक टी देखा, कैसे जट पढ़ हमारा जबरसा चामिन बन गया आप लोगी ठेरो फर्माइश पर, मुझे भी बहुत ज़ादा पसंद है, लेकिन यह पता नहीं कैसे डिले हो गया, अब मैं ट्राइ करती हूँ अशी खतरनाग खुश्बू हारी है लग रहा है कि चैनीज रेस्टरॉंट की यह आरी है, अब मैं ट्राइ करके आप लोग को बताती हूँ कि लग कैसा रहा है लग रहा है चैनीज रेस्टरॉंट मखा रहे हैं वही खुश्बू वही जाइका अब भी बैतरीन वाले जिसमें खतरनाग आता है रेस्टरॉंट ऐसा वाला माइंड ब्लूइंग आप लोग जाएं बनाएं जल्दी यल्दी में आप लोग की परमाईश पूरी की अब आप लोग बनाएं मजे करें मजे करवाएं चलती हूँ दूआओं में याद रखिएगा इंशाला फिल लॉट क्या होंगे एक ख़रनाक रहसे पी के साथ love you all, bye! Allah Hafiz!